सो welcome back दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज की अपडेट होने वाली है income tax ऑफिसर की, जो बहुत ही ज़्यादा रेपुटेटेड जॉब होती है। साथ में यहाँ पे एक और जॉब आपकी रहेगी टैक्स असिस्टेंट की, एमटीएस की। और यस, अगर आप टेंथ पास कैंडिडेट है आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी बहुत ज़्यादा ऑसम होने वाली है, अप्रोक्स एंड अप्रोक्स सैलरी आपकी पचास हज़ार होगी। और यार सैलरी से ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इस पर्टिकुलर जॉब का रुतबा। You know very well, income tax officer, officer level पे अगर आपकी जॉब लगती है तो आप समझ सकते हैं आपके अलाउंसेस कितने होंगे, आपकी मार्केट वैल्यू क्या रहेगी और आपको कितने बेनिफिट्स यहाँ पे मिलने वाले हैं। डिटेल में डिस्कशन करेंगे तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कोई भी गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपसे मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो welcome back to PSU government job vacancy result. मैं sachinchauhan आपके लिए लेके आ चुका हूं यहाँ पे income tax ऑफिसर की जॉब। तो ये जो जॉब पर्टिकुलर निकली है इसके ऊपर डिटेल में बात करते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जो भी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो हमारी वेबसाइट पे आके आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। वहीं पे आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आप क्लिक करके सारी चीज़ें डिटेल में पढ़ सकते हैं। चीज़ों को क्रॉस वेरीफाई करना मैंडेटरी पार्ट रहता है अगर आप कोई भी sarkari job को अप्लाई करते हैं। और यहीं पे आप इसको अप्लाई भी कर सकते हैं। अप्लाई प्रोसीजर कैसा है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, डोंट वरी। अभी jobs की अपडेट पे आ जाते हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे कि मैं स्क्रीन पे आ चुका हूं, यहाँ पे क्लियरली लिखा है क्या है कि income tax की निकली है और यहाँ पे दो पोजीशन निकली है, जैसे मैंने आपको बताया inspector of income tax plus tax assistant. यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो अगर आप यहाँ पे इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं तो अठारह से तीस आपकी एज लिमिट होने वाली है। अगर आप टैक्स असिस्टेंट पे जाना चाहते हैं तो आपकी एज लिमिट अट्ठारह से सत्ताईस होगी। मतलब ऑलमोस्ट सभी यूथ के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की, जो आपकी रहेगी अट्ठाईस। मतलब डेफिनेटली आपके लिए यहाँ पे एक ना एक तो जॉब है अगर आपके पास स्किल सेट है और आप एग्जाम को क्लियर कर लेते हैं। अब एग्जाम जैसे वर्ड सुनते साथ बड़ा डिफिकल्ट सा लगता है, पर डोंट वरी, यहाँ का जो सिलेक्शन प्रोसीजर है ये आपका विदाउट एग्जाम होने वाला है। बिल्कुल ठीक सुना आपने, विदाउट एग्जाम। आपको कोई एग्जाम यहाँ पे नहीं देना, ऑलमोस्ट आपका डायरेक्ट इंटरव्यू ही रहेगा। कैसे रहेगा वो आगे डिस्कशन करेंगे। अभी थोड़ा और ओवरव्यू पे और डिटेल में डिस्कशन कर लेते हैं, स्पेशली क्वालिफिकेशन पे। तो जैसे मैंने बताया दो पोस्ट हैं, तो बात करते हैं पहली पोस्ट की जो निकली आपकी इंस्पेक्टर ऑफ income tax के लिए। तो इसके लिए आपकी जस्ट ग्रेजुएशन डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए और यहाँ पे आपकी सैलरी पैकेज रहेगा फोर्टी फोर नाइन हंड्रेड से वन लाख फोर्टी टू थाउजेंड, मतलब एक लाख रुपए तक की आपकी सैलरी हो सकती है। डिपेंड करेगा आपके अलाउंसेस, आपके सिटी ज्वाइनिंग वगैरह पे। लोकेशन इसकी रहेगी यहाँ पे यूपी। यस, डेफिनेटली ये सारी की सारी जो jobs हैं वो यूपी लोकेशन के लिए निकली है, तो यूपी वाले और आपको तो जरूर यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए। बात करते हैं अपनी सेकंड प्रोफाइल की जो निकली है आपकी टैक्स असिस्टेंट। यहाँ पे भी आपकी डिग्री होनी चाहिए, साथ में यहाँ पे टाइपिंग स्पीड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती है, तो आपकी टाइपिंग स्पीड काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। जितनी अच्छी आपकी टाइपिंग स्पीड होगी उतने अच्छे सिलेक्शन होने के चांसेस आपके इंक्रीज हो जाएंगे। और यस, यहाँ पे जो टाइपिंग जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो आपका टेस्ट में काउंट होगा, मतलब ये चीज़ आपकी वहाँ पे करवाई जाएगी, आपका देखा जाएगा स्पीड कितनी है। सैलरी बहुत ज़्यादा ऑसम है, आप डेफिनेटली यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ऑलमोस्ट आपकी सैलरी अस्सी हज़ार पर मंथ तक रहेगी, डिपेंड करेगा आपके अलाउंसेस पे, मेडिकल पे, एचआरए पे, There are the lot of thing जिस पे चीज़ें डिपेंड करती है। और तीसरी सबसे मोस्ट अवेटेड जो जॉब है वो ये है कि टेंथ पास यहाँ पे एमटीएस के अंदर income tax ऑफिसर डिपार्टमेंट के अंदर जॉब निकली है। सैलरी यहाँ पे भी बहुत औसम है, आपकी सैलरी ऑलमोस्ट यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड रहेगी। और मुझे लगता है ये जो पर्टिकुलर जॉब है ना एमटीएस वाली टेंथ पास, ये हर एक पर्सन अप्लाई कर सकता है। तो इसलिए ना इस वीडियो को हर एक पर्सन के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें जो एक जॉब की तलाश कर रहा है। इतनी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर, तो ये मिस अपॉर्चुनिटी आपसे बिल्कुल नहीं करनी है। अब बात करते हैं थोड़ी और डिटेल के अंदर कि एग्जैक्टली कौन सा कैंडिडेट यहाँ पे सुटेबल होगा इस जॉब को अप्लाई करने के लिए। जैसे मैंने आपको बताया, ये जो सभी jobs निकली हैं ये स्पोर्ट्स बेस्ड पर्सन पे निकली है। यस, अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन है डेफिनेटली आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे स्पोर्ट्स अगर पर्सन है तो आपके पास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए जो मैंडेटरी पार्ट रहेगा। तो अगर आपके पास international, national, inter university tournament का भी सर्टिफिकेट है, तो अगर आपके यहाँ पे कोई स्कूल लेवल पे भी, अच्छे लेवल पे भी आपका अगर पास कोई भी सर्टिफिकेट है तो डेफिनेटली आप अप्लाई कर सकते हो। सारी चीज़ें सर्टिफिकेट की वैल्यू यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दी गई है। अब यहाँ पे बात करते हैं कौन कौन से स्पोर्ट्स को यहाँ पे लिस्ट किया गया है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे साठ स्पोर्ट्स की लिस्ट यहाँ पे शेयर करी गई है। तो मतलब हर एक स्पोर्ट्स ऑलमोस्ट यहाँ पे काउंट हुआ है, जैसे कि जिसके अंदर आपका आर्चरी आ गया, एथलीट्स आ गया, बैडमिंटन भी आपका आ गया, बॉल बैडमिंटन आ गया, आपका बास्केटबॉल आ गया, आपका बॉक्सिंग भी यहाँ पे आ गया। तो ऑलमोस्ट आप देख सकते हो सभी के सभी जितने भी यहाँ पे स्पोर्ट्स होते हैं उनको इंक्लूड करा गया है। अगर आपने किसी भी लेवल पे वो खेले हैं तो डेफिनेटली एक स्पोर्ट्स पर्सन के लिए अपना करियर बिल्ड करने के लिए परफेक्ट अपॉर्चुनिटी आपको मिस नहीं करनी। अब बात करते हैं how to apply. जैसे मैंने आपको बताया, नीचे लिंक आप क्लिक करोगे हमारी वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाओगे, ऑफिशियल नोटिफिकेशन और फॉर्म का लिंक आपको वहीं मिल जाएगा। आप क्लिक करोगे, फॉर्म को डाउनलोड करोगे, प्रिंट निकलवाओगे, उसको फॉर्म को फिल करोगे, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स उसके साथ अटैच करोगे और गिवन एड्रेस पे आप सेंड कर दोगे। एड्रेस आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा, आप वहां पे इसको सेंड करना बिल्कुल ना भूलें। अप्लाई प्रोसीजर आपका इस तरीके से ही होगा और इसकी डेडलाइन भी रखी गई है। यस, एप्लीकेशन फॉर्म भरने की कोई फीस नहीं है, जस्ट डेडलाइन है, तो आपको ये पर्टिकुलर जो जॉब है इस डेडलाइन से पहले ही कंप्लीट कर देनी है। तो यहाँ पे आपकी जो डेडलाइन रहेगी वो रहेगी 30 सितंबर 2021। पर अगर आप कुछ गिवन स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपकी डेडलाइन एक्सटेंड हो जाएगी, जिसके अंदर आपका नॉर्थ ईस्ट आ गया, अंडमान निकोबार आइलैंड आ गया, आपका लक्षद्वीप, आपका जम्मू एंड कश्मीर और आपका केरला आ गया। अगर आप इन स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप आठ तारीख तक इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यस, एट अक्टूबर तक। तो जल्दी से जल्दी फॉर्म फिल करिए, इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है तो देरी आपको नहीं करनी। सिलेक्शन प्रोसीजर बहुत ईजी और बहुत सिंपल है, आपके एकेडमिक स्कोर पे ही आपकी ज्वाइनिंग होगी। अगर आपने अच्छा काम किया है अपने ग्रेजुएशन में, अपनी टेंथ में, तो आपके यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। देन आपका शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू के बाद अगर ज़्यादा नंबर्स ऑफ कैंडिडेट होते हैं तो शायद एक और यहाँ पे टेस्ट हो सकता है, मतलब इंटरव्यू के बाद आपका यहाँ पे ज्वाइनिंग आपको मिल जाएगी। तो I hope so आपको जल्दी से जल्दी ज्वाइनिंग मिलेगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस जॉब को अप्लाई करेंगे। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, don't worry, we are here. नीचे कमेंट सेक्शन है, आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मैं sachinchauhan आपसे मिलता हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट कंटेंट के साथ। जय हिंद।